आज की वीडियो में मैं आपको 626 की फैक्टर 3 बनाना से कहूँगा फैक्टर 3 बनाने से पहले यवको पता होना जरूरिय है कि prime नूबर क्या होते है बहुते हैं यहाँ नमबर जो 1 से डिबाइट हो या फिर ठूद अपने आप से डिबाइट हो वापस में मल्टिप्लाइब करने के बाद इसका रिजल्ट हमेशा वाई होगा जिसकी आपको वेक्टर ट्री बनानी थी 2 x 313 626 हुआ इसका मतलब है कि आपकी factor tree एकदम सही and 2 x 313 626 के prime factors भी होँगे और अगर आपको 626 की factor tree का ये वीडियो अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को like and subscribe जरूर कीजे